Hello students, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस video में हम Class 4 English Grammar का चैप्टर Verbs करेंगे। इस चैप्टर का हर एक कंसेप्ट मैं आपको बहुत ही डिटेल में अच्छे से समझाऊंगी Practice Exercise के साथ, तो इस video को एंड तक जरूर देखिए। और स्टूडेंट्स, हम अपने चैनल Learning Notebook पर Class 4 English Grammar का हर एक टॉपिक कवर कर रहे हैं, तो इस video को तो देखें ही, साथ-साथ हमारे चैनल Learning Notebook को भी चेकआउट करें। और हाँ, अगर आप हमसे कोई video रिक्वेस्ट करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप्स और व्हाट्सएप ग्रुप्स को अभी ज्वाइन करें। So let's see what all topics we are going to cover today in this video. First, we will understand verbs as doing words, then verbs which are used to denote state of being, then we will move to verbs which show belonging or possession. उसके बाद मैं आपको दूंगी इन सभी पर Practice Exercise, हम मिलकर इसको सॉल्व करेंगे। फिर अपना नेक्स्ट टॉपिक होगा स्टूडेंट्स Forms of Verbs, ठीक है। और उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है Subject Verb Agreement. ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको मैंने कवर करा है एक सेपरेट video में, तो इस video को भी जरूर देखिए। So let's start with our first topic, verbs as doing words. So what are verbs? Verbs are the action words in a sentence that describe what the subject is doing. तो verbs वो words होते हैं, ऐसे action words होते हैं sentence में जो describe करते हैं, बताते हैं कि subject क्या कर रहा है। तो words are the action words. ये action words होते हैं sentence में। Examples देखते हैं। He eats his dinner quickly. वो जल्दी खाना खाता है। तो यहाँ पे एक्शन किस, कौन सा वर्ड बता रहा है? ये ईट्स, खाना, ईट्स यानी खाना, तो वो जल्दी खाना खाता है। यहाँ पे ईट्स जो उसका एक्शन है वो वर्ब है। We went to the market. अब यहाँ पे एक्शन क्या हो रहा है? जाना, वेंट यानी जाना, तो वेंट होगा verb. You write neatly in your notebook. तुम अपनी नोटबुक में साफ लिखते हो, नीटली लिखते हो। तो यहाँ पे एक्शन क्या हो रहा है, काम क्या हो रहा है इधर? लिखना यानी write. So write is a verb in this sentence. Birds fly in the sky. Birds आसमान में उड़ते हैं। तो यहाँ पे एक्शन वर्ड क्या है? Fly. So fly is a verb in this sentence.
Now next, verbs can also denote state of being where no action is being performed. तो स्टूडेंट्स अभी हमने देखा कि verbs एक्शन words होते हैं, पर जहां पे कोई एक्शन परफॉर्म नहीं हो रहा वहां पे verbs डिनोट करती हैं स्टेट ऑफ being. देखिए ऐसे बहुत से सेंटेंसेस होंगे जहां पे कोई एक्शन परफॉर्म नहीं हो रहा, पर कोई भी सेंटेंस वर्ब के बिना कंप्लीट नहीं हो सकता। तो उन सेंटेंसेस में यूज होती हैं बी और उसकी फॉर्म्स। बी की फॉर्म्स क्या क्या हैं? Is, am, are, was, were, will be and shall be. तो जिन सेंटेंसेस में कोई एक्शन नहीं हो रहा वहां पे बी की ये सब फॉर्म्स, इनमें से कोई भी एक फॉर्म यूज होती है। जैसे कि Monica is a sweet girl, तो यहाँ पे कोई एक्शन नहीं परफॉर्म हो रहा, पर इधर है इज, तो ये है बी की फॉर्म, तो ये वर्ब है। ओके, इसी तरह से I am a student, यहाँ पे भी एम जो है वो एक वर्ब है। Similarly we are football players, तो इधर आर जो है वो एक वर्ब है। ओके, तो जिन सेंटेंसेस में कोई एक्शन नहीं परफॉर्म हो रहा वहां पे वर्ब डिनोट करती है स्टेट ऑफ being. किसकी, अम, कौन सी वर्ब से? बी और उसकी फॉर्म्स से, is, am, are, was, were, will be या शैल बी से। Now third point is that verbs can also denote possession. Verbs जो हैं वो possession को भी डिनोट करती हैं। Possession यानी किसी चीज का होना, अपने पास होना उसे। और ये डिनोट करती हैं वो कौन सी वर्ब से? हैव और उसकी फॉर्म से। हैव की क्या क्या फॉर्म है? Has, have, had, will have and shall have. Examples देखते हैं। A car has four wheels. Car के पास फोर व्हील्स होते हैं। तो यहाँ पे जो हैज है ये वर्ब है, क्योंकि ये बता रही है कि कार के पास कितने व्हील्स हैं। हैज मतलब ये डिनोट कर रही है possession कि कार के पास हैं। I have some money, इधर हैव जो है वो वर्ब है, क्योंकि ये बता रही है कि मेरे पास पैसे हैं, मेरे पास possession बता रही है। Next, I had breakfast this morning, मैंने आज सुबह ब्रेकफास्ट किया था। तो यहाँ पे जो हैड है ये भी एक वर्ब है, क्योंकि ये possession डिनोट कर रही है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो याद रखिए कि जो verbs हैं, हमने तीन पॉइंट्स पढ़े हैं उसमें कि verbs एक्शन बताती है, verbs जिन सेंटेंसेस में एक्शन नहीं हो रहे उन सेंटेंसेस में स्टेट ऑफ being और possession को डिनोट करती है। ठीक है, and do remember that there can be no sentence without a verb. कोई सेंटेंस वर्ब के बिना नहीं बन सकता।
Now let's move to our next topic. A verb can be made of only one word, two words or more than two words. तो स्टूडेंट्स, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी समझने का है कि जो वर्ब है वो सिर्फ एक वर्ड की वर्ब भी हो सकती है, या हो सकता है दो वर्ड से मिलके वर्ब बने या उससे ज्यादा वर्ड से मिलकर भी वर्ब बने। एग्जाम्पल्स देखते हैं। She wrote a beautiful poem. तो यहाँ पे जो वर्ब है वो है रोट, ठीक है, यानी सिर्फ एक ही वर्ड की वर्ब है इस सेंटेंस में। पर अगर मैं कहूँ the carpenter is making a table, अब इस सेंटेंस में is making, ये दोनों मिलकर वर्ब हैं, is making, तो यहाँ पे दो वर्ड्स की है verb. In a similar way, we will be leaving for Agra tomorrow. Now in this sentence will be leaving, ये जो तीनों words हैं ये मिलकर बना रहे हैं verb. तो इन सेंटेंसेस के थ्रू हम देख सकते हैं कि वर्ब एक वर्ड की भी हो सकती है, दो वर्ड्स की भी, या उससे ज्यादा वर्ड्स की भी हो सकती है। Now let's do practice exercise. Question is underline verbs. तो हमें सेंटेंसेस गिवन हैं, we have to underline verbs in these sentences. Okay, so first sentence is she advised me to consult a doctor. तो यहाँ पे verbs कौन सी हैं, देखिए ध्यान से, डूइंग words यानी एक्शन words कौन से हैं इधर, वो है एडवाइज्ड। क्या कोई और भी है वर्ब इधर, कोई doing word? Yes, consult. Consult भी एक एक्शन वर्ड है। तो एडवाइज्ड और कंसल्ट दोनों ही verbs हैं इन सन, इस सेंटेंस में। Next, let's invite your cousins as well. In this sentence action is invite, तो डूइंग वर्ड क्या है? इनवाइट, तो वो हुआ verb. I waited for an hour, यहाँ पे एक्शन हो रहा है वेट करने का, तो वेटेड हो गया एक verb. Two sparrows lived in a banyan tree, तो यहाँ पे रहने का एक्शन हो रहा है लिविंग करने का, यानी live. Next we have they were very good friends. अब इस सेंटेंस को ध्यान से देखिए, यहाँ पे कोई एक्शन वर्ब नहीं है, यहाँ पे है स्टेट ऑफ बीइंग यानी वर। वर जो है वो है इस सेंटेंस में एक verb.
Next sentence, who will guide us in our work. अब यहाँ पे कोई एक्शन वर्ब, वर्ब नहीं है, यहाँ पे है विल, ठीक है, तो ये भी स्टेट ऑफ बीइंग ऐसी वर्ब है ये। Last night we had a delicious dinner at the hotel. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो वर्ब है वो है हैड। ये क्या डिनोट कर रही है? ये possession, बिलोंगिंगनेस शो कर रही है कि उन्होंने खाया, रात को खाना खाया, डिलीशियस डिनर खाया। We have purchased a new DVD player. तो इस सेंटेंस में वर्ब है have purchased. Okay, next sentence, look up and you will see the top of palm tree. अब ये सेंटेंस को देखिए, यहाँ पे कौन कौन सी verbs हैं? यहाँ है लुक और, और इधर है will see. Okay, then we have she is talented, she will become a fine singer. इस सेंटेंस में कौन सी verbs हैं? पहले है इज और फिर है will become. तो इस तरह से हम verbs को आइडेंटिफाई करते हैं। Next, underline verbs and write what the verb is indicating, whether it is indicating any action, belongingness or being. First sentence is you are a good human being. तो सबसे पहले हम verb को आइडेंटिफाई करेंगे। इस सेंटेंस में verb है आर। अब हमें बताना है कि ये verb क्या इंडिकेट करती है। ये इंडिकेट कर रही है स्टेट ऑफ बीइंग। ठीक है। Next, the police ran up and down the stairs. So here verb is ran. Action. ये कौन सी verb हुई? ये हुई action verb. Sana has long hair. So here has is the verb and it is the verb which is showing belonging. I completed my homework. तो यहाँ पे भी एक्शन verb है, completed. Next sentence, she is a dancer by profession. इस सेंटेंस में verb है is. Is क्या है?
Being is हुई being, right? State of being reflect कर रही है ये verb. Now next question is underline verbs, write 1, 2 or 3 for the number of words the verbs are made of. तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि verb एक वर्ड की भी हो सकती है, दो की भी या उससे ज्यादा की भी। तो यही चीज हमें यहाँ करना है। हमें सबसे पहले verb आइडेंटिफाई करनी है और फिर वो कितने वर्ड से बनी हुई है ये लिखना है। First sentence is Kiara and Tina are going to the library. तो यहाँ पे verbs देखिए कौन सी हैं। यहाँ पे verbs हैं आर गोइंग, तो यानी दो वर्ड से मिलकर बन रही हैं ये, तो इधर हम लिख देंगे 2। Rohan and Mohan are good friends. तो यहाँ पे verb कौन सी है, इधर है आर, सिर्फ एक ही verb है इधर, तो हम लिख देंगे 1। He will be going to the market soon. अब इधर देखिए यहाँ पे जो verb बन रही है वो बन रही है will be going, तो यानी तीन वर्ड से मिलकर बन रही है ये। So we will write 3 in the box here. Samarth is studying in his room. यहाँ पे क्या है verb, is studying, यानी दो words. Last one is she will be repairing the laptop. So here verbs are will be repairing, ये मिलकर बना रही है verb, तो यानी तीन words की है। Now let's move to our next topic, forms of verbs. और ये फिर verbs हमारा जो चैप्टर है ग्रामर का टेंसेस, वहां पे बहुत काम आती हैं। ये verbs के साथ ही आप वो चैप्टर टेंसेस अच्छे से कर सकते हैं। तो ये forms of verbs समझना और याद करना बहुत जरूरी है, तो ध्यान से पढ़िए इन्हें। नेक्स्ट है लर्न। लर्न की सेकेंड फॉर्म क्या होती है, लर्न, और थर्ड फॉर्म भी लर्न ही होती है। ठीक है, तो learn, learn, learn. Next feel. Second form of feel is felt and third form is also felt. तो ये स्टूडेंट्स कुछ ऐसी verbs हैं जिनकी सेकंड और थर्ड फॉर्म सेम होती है। देखा ना आपने कि सेकंड और थर्ड फॉर्म सेम है। अब देखते हैं कुछ ऐसी verbs जिनकी सेकंड और थर्ड फॉर्म अलग-अलग होती है। फ्लाई, फ्लाई की सेकंड फॉर्म होती है flew and third form is flown. Fly, flew, flown, ऐसे याद रखते हैं इनको। Break, broke, broken. Break, broke, broken. Speak, spoke, spoken. Speak, spoke, spoken.
Do, did, done. देखिए डू की ध्यान से पढ़िए, ये बिल्कुल डिफरेंट हो जाती है। फर्स्ट फॉर्म है do, then did and then done. Do, did, done. Next है give, gave, given. Give, gave, given. Now let's see few more examples. Verb है गो, इसकी सेकेंड फॉर्म बनेगी वेंट और थर्ड फॉर्म है gone. Go, went, gone. Next is sing, sang, sung. Sing, sang, sung. Next verb है रन, सेकेंड फॉर्म इसकी बनेगी रैन और थर्ड फॉर्म ध्यान से पढ़िए क्या बनेगी, run. Run, ran, run. Next we have make, made, made. Make, made, made. Then we have sit, sat, again sat. Sit, sat, sat. Next we have be. अब देखिए इसकी क्या फॉर्म्स बनती हैं। वॉज या वर बनेगी depending on the sentence we are making, and then third form will be been. तो बी की बनेगी बी, वॉज या वर और थर्ड फॉर्म बनती है been. Then we have get. Get की बनेगी got and got. Get, got, got. Next we have put. Put की रहती है सेम ही रहती है फॉर्म इसकी, पुट, पुट, पुट। ऐसे ही एक वर्ब होती है कट, कट की भी सेम ही रहती है, cut, cut, cut. And lastly we have hear, इसकी बनती है heard and again heard. Hear, heard, heard. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल्स आपको बताए हैं Verbs के और उनकी तीनों फॉर्म्स क्या होती हैं। अगेन मैं आपको यही बात कहूंगी कि ये Verbs आपको याद करनी पड़ती हैं और वो याद कैसे होती हैं, प्रैक्टिस के साथ। देखिए English Grammar में आपको प्रैक्टिस, जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा अच्छा होगा, उतनी ज्यादा Verbs आपको समझ में आएंगी, दिखेंगी और उनकी फॉर्म्स भी याद हो जाएंगी। और ये जो Forms of Verbs हैं ये बहुत ही यूजफुल होते हैं टेंसेस चैप्टर में। अगर ये Verbs हमें नहीं आती तो हमारे लिए टेंसेस चैप्टर को करना मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए इन Verbs को याद करिए।